हेलो स्टूडेंट्स, आज का हमारा टॉपिक है शिक्षा के कौन कौन से कार्य हैं और शिक्षा के सामान्य कार्यों का वर्णन कीजिए। शिक्षा के कार्यों को पढ़ने से पहले हम शिक्षा के जो है संस्कृत शब्द का मतलब जानेंगे, ठीक है, कि शिक्षा को जो है संस्कृत में क्या कहा जाता है। शिक्षा शब्द संस्कृत की शिक्ष धातु से बना है, ठीक है, ये जो है शिक्ष धातु से बना है और इसका अर्थ है सीखना, ठीक है। जो शिक्षा जो है संस्कृत संस्कृत की शिक्ष धातु से बना है और इस शिक्ष धातु का अर्थ है सीखना। संस्कृत में शिक्षा दो अर्थ में प्रयुक्त की जाती है, ठीक है, इसको जो है दो अर्थों में प्रयुक्त किया है, सीखना तथा सिखाना। मतलब कि संस्कृत का मतलब, संस्कृत की शिक्षा धातु से मतलब है कि जो है शिक्षा जो है सीखना है और सिखाना है, ठीक है। इसके बाद हम पढ़ेंगे इसके जो है शिक्षा के कौन-कौन से कार्य है। शिक्षा के जो है दो कार्य है, शिक्षा के सामान्य कार्य और शिक्षा के मानव जीवन में कार्य, ठीक है, कि शिक्षा के जो है सामान्य कार्य कौन-कौन से हैं और शिक्षा के मानव जीवन में कार्य कौन-कौन से हैं। इस क्वेश्चन में पूछा हुआ है कि शिक्षा के सामान्य कार्यों का वर्णन कीजिए, तो हम सिर्फ इसमें जो है शिक्षा के सामान्य कार्यों का ही वर्णन करेंगे। शिक्षा के सामान्य कार्य में सबसे पहले आता है जन्मजात शक्तियों का विकास। मतलब कि जो किसी व्यक्ति के जन्मजात शक्तियाँ होती है, बाय बर्थ जो शक्तियाँ होती है, ये हम आंतरिक शक्तियाँ बोलते हैं, ठीक है, उन शक्तियों का विकास कैसे जो है शिक्षा के थ्रू होता है, ठीक है। शिक्षा मनुष्य की जन्मजात शक्तियों का विकास कैसे करती है। <clears throat> इसमें जो है शिक्षा के थ्रू जो है किसी व्यक्ति की स्वाभाविक सामंजस्यपूर्ण और प्रगतिशील विकास होता है। शिक्षा प्रेम, जिज्ञासा, तर्क, कल्पना, आत्मसम्मान आदि के गुणों के द्वारा बालक की जन्मजात शक्तियों का विकास करती है। अब आप देखो कि कोई भी व्यक्ति, जब कोई भी बच्चा जो जन्म लेता है तो जो है वो कुछ अपनी जो है जन्मजात शक्तियों के साथ पैदा होता है। उसके अंदर जो है कुछ जन्मजात शक्तियाँ होती है, आंतरिक शक्तियाँ होती है। उन आंतरिक शक्तियों को हम जो है शिक्षा के माध्यम से बाहर निकालते हैं, ठीक है। किसी भी, कोई भी ऐसा व्यक्ति नहीं होता है जिसकी जो है कुछ ना कुछ जो है आंतरिक शक्तियाँ होती है। आंतरिक शक्तियाँ आप एक एग्जाम्पल के तौर में आपको देती हूँ कि हर व्यक्ति कुछ ना कुछ टैलेंट के साथ पैदा होता है, ठीक है। मैंने ये आपको एग्जाम्पल दे रही हूँ। किस हर व्यक्ति जो है किसी न किसी फील्ड में जो है टैलेंटेड होता है और उसका ये टैलेंट जो है हम शिक्षा के माध्यम से बाहर निकालते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल देखो आ, कोई बच्चा जो है पढ़ाई में तेज़ होता है, कोई जो है खेल में होता है, कोई, ठीक है, और कोई किसी अदर एक्टिविटीज़ में जो है टैलेंटेड होता है। हर इंसान में कुछ ना कुछ टैलेंट होता है है ना, और उस टैलेंट को हम किसके माध्यम से बाहर निकालते हैं? थ्रू एजुकेशन, ठीक है। एजुकेशन के थ्रू हम उस टैलेंट को क्या करते हैं, बाहर निकालते हैं। और इसमें जो है, जो जब कोई बच्चा जो है शिक्षा लेना स्टार्ट करता है, शिक्षा ग्रहण करना स्टार्ट करता है, तो उसके, उस शिक्षा के थ्रू ही जो है उसका टैलेंट जो है बाहर निकलता है। जो किसी भी फील्ड में अगर हम कोई भी बच्चा जो है स्टडी करता है, ठीक है, एजुके एजुकेशन लेता है, तो उस एजुकेशन के थ्रू ही हम जो है किसी व्यक्ति के जो है टैलेंट का पता लगाते हैं कि कौन सा बच्चा किस फील्ड में जो है आगे है, और उस बच्चे को उस फील्ड में आगे जाने के लिए अपने जो आंतरिक जो शक्तियाँ हैं उसको बाहर निकालने के लिए, उस आंतरिक शक्तियों को आगे जो है दिखाने के लिए उसको एजुकेशन की बहुत ज़रूरत होती है, और उस एजुकेशन के थ्रू ही जो है वो अपनी आंतरिक शक्तियों को बाहर निकालता है, विकसित करता है और उसका जो है विकास करता है, ठीक है। यही है कि एक शिक्षा जो है किसी व्यक्ति के लिए बहुत ज़रूरी है, जिसे जो है वो अपनी आंतरिक शक्तियों को बाहर निकाले या उस आंतरिक शक्तियों का विकास करे। उसके बाद आता है संतुलित व्यक्तियों का निर्माण करना। संतुलित व्यक्तियों का निर्माण करना मतलब संपूर्ण व्यक्तियों का निर्माण करना, किसी व्यक्ति का जो है ऑल राउंड डेवलपमेंट करना, ठीक है। और जो शिक्षा ही एक ऐसा माध्यम होता है जिससे हम जो है किसी व्यक्ति के जो है ऑल राउंड डेवलपमेंट कर सकते हैं, है ना। क्योंकि जो है शिक्षा के माध्यम से ही जो है किसी व्यक्ति के जो पर्सनैलिटी डेवलपमेंट होती है, है ना, मेंटली डेवलपमेंट होता है। और हमारा जो मेंटली डेवलपमेंट, पर्सनैलिटी डेवलपमेंट, ये जो है शिक्षा के माध्यम से ही जो है किसी व्यक्ति के अंदर होती है। अगर जो है कोई व्यक्ति शिक्षित नहीं होगा, ठीक है, वो उसको एजुकेशन नहीं लेगा, तो ना उसका मेंटली डेवलपमेंट होगा और ना ही उसका फिजिकल डेवलपमेंट होगा, ठीक है। और संपूर्ण विकास के लिए जो है किसी व्यक्ति के ऑलराउंड डेवलपमेंट के लिए जो है शिक्षा बहुत ज़रूरी है, ठीक है। इसी तरह से जो है भावी भावी जीवन की तैयारी करना, मतलब कि भावी जीवन की तैयारी करना, इसमें है कि, कि शिक्षा बालों को भविष्य के जीवन को व्यतीत करने के लिए तैयार करती है। मतलब शिक्षा ही एक ऐसा माध्यम है जो किसी व्यक्ति को जो है आगे जीने के लिए या फिर जीवन जीने के लिए तैयार करता है कि किस तरह से जो है उसको अपनी लाइफ जीनी है, उसको अपने फील्ड में कैसे जाना है, ठीक है। अगर कोई एजुकेटेड पर्सन होगा, कोई बच्चा शिक्षित होगा, तभी तो वो अपना फील्ड चूज़ करेगा और उसको अपने फील्ड को चूज़ करने में हेल्प मिलेगी, क्योंकि एक शिक्षित व्यक्ति ही ये अपने अंदर देख सकता है कि मुझे इस फील्ड में आगे मैं जा सकता हूँ या मुझे इस फील्ड में जाना है, इस फील्ड में मैं जो है आगे काफ़ी तरक्की कर सकता हूँ, ठीक है। उसको उस मतलब किसी फील्ड को चूज़ करने के लिए, अपने अच्छे भविष्य को चुनने के लिए जो एक शिक्षा ही एक ऐसा माध्यम है जिससे क्या है वो आगे बढ़ सकता है, ठीक है। और आपको मैं एग्जांपल देती हूँ कि कोई स्टूडेंट होता है, अगर वो एजुकेटेड होता है तभी जो है वो आ, उसके अंदर ये आ, मतलब टेल उसके अंदर ये आता है कि मुझे जो है किस फील्ड में जाना है, मुझे आगे फ्यूचर में कहाँ जो मेरा फ्यूचर ब्राइट दिख रहा है मैं उस लाइन में जाऊँगा, ठीक है। और जो है जिससे वो क्या है, अब कोई हर व्यक्ति, कोई हर पर्सन जो है ये चाहता है कि उसका फ्यूचर ब्राइट हो और मैं अपने फील्ड में बहुत आगे जाऊँ और ताकि मुझे जो है आगे लाइफ में इजीली जो है क्या जी सकूँ, ठीक है। इस चीज़ को चूज़ करने के लिए, ऐसा सोचने के लिए जो उस व्यक्ति को एजुकेटेड होना बहुत ज़रूरी है और एक एजुकेटेड पर्सन ही ये सारी चीज़ें सोच सकता है। उसके बाद आता है सांस्कृतिक वंशक्रम का निर्वाह, मतलब कि सांस्कृतिक वंशक्रम का निर्वाह जो है शिक्षा के थ्रू कैसे होता है, ठीक है। शिक्षा हमारी सांस्कृतिक विरासत को आगे बढ़ाती है, ठीक है। जो भी हमारे कल्चर हेरिटेज है, है ना, सांस्कृतिक विरासत है, वो शिक्षा के थ्रू ही आगे बढ़ाई जा सकती है, ठीक है। शिक्षा के थ्रू कैसे आगे बढ़ाई जा सकती है, जैसे कोई एजुकेटेड पर्सन होगा, शिक्षित व्यक्ति होगा, वही जो है हमारे हमारे रीति रिवाज को, लोक साहित्य, संगीत, ठीक है, और सामाजिक परंपराओं को आगे ले जा सकता है। क्योंकि अगर जो है शिक्षित व्यक्तियों का वही जो है इन चीज़ों को आगे ले जा ले जाएगा। अगर अशिक्षित व्यक्ति होगा, ठीक है, शिक्षा नहीं लेगा, उसके माइंड में ये सारी चीज़ें नहीं आएगी कि मुझे जो है अपनी जो है पुरानी संस्कृति है उसको भी अपनाना है, ठीक है, और हमारी जो पुरानी रीति रिवाज है उनको हमने अपनाना है ताकि आगे हमारे बच्चे भी उन आ, आ, क्या बोलते हैं कल्चर को जो है अडॉप्ट करे, उसको ले, उसको समझे, उसको आगे क्या बोलते हैं सीखे, ठीक है। और क्योंकि एक एजुकेटेड पर्सन के माइंड में ही ये सारी चीज़ें आती है। और जो भी हमारे, मैं एक आपको एग्जाम्पल के तौर पे देती हूँ, जो हमारे आ, पहले होते थे, जो हमारी हिस्ट्री थी, वो हिस्ट्री को आगे कैसे बढ़ रहा है, हम हम लोगों तक कैसे पहुँची? हम लोगों तक तभी पहुँची क्योंकि जो है एजुकेटेड पर्सन है वही आगे आगे उस चीज़ को ले जाएगा, है ना। अब हम भी पढ़ रहे हैं कि हमारे पहले क्या होता था हिस्ट्री में, किस तरह के जो है हमारा जो ये देश था, किस तरह की जो उसमें प्रॉब्लम्स थी, किस तरह से प्रॉब्लम्स फेस की हमारे जो लीडर्स थे उन्होंने कितना स्ट्रगल किया, ठीक है। ये सारा नॉलेज हम तक कैसे पहुंचा? एजुकेशन के थ्रू, क्योंकि हम लोग एजुकेटेड हैं, हमने वो चीज़ें पढ़ी, हमने वो चीज़ें सुनी, है ना, उनको हमने सीखा, तब हम आगे फिर अपने बच्चों को बताएंगे, अपने बच्चों को सिखाएंगे, ठीक है, वो भी अडॉप्ट करेंगे उन चीज़ों को, फिर आगे इसी तरह से पीढ़ी दर पीढ़ी जो ये सारी चीज़ें चलती रहेगी, ठीक है। इसी तरह से जो है एजुकेशन ही एक ऐसा माध्यम है जो हमारे कल्चर हेरिटेज को संभाल के रख सकता है और उसको आगे सुरक्षित ले जा सकता है। उसके बाद आता है राष्ट्रीय सुरक्षा की भावना का विकास, कि जो एक राष्ट्रीय सुरक्षा है उसकी विकास कैसे किया जा सकता है। अब राष्ट्रीय सुरक्षा के बारे में कौन समझेगा? राष्ट्रीय सुरक्षा के बारे में वही समझेगा जो एजुकेटेड पर्सन होगा, जिसको शिक्षा का नॉलेज हो, वही हमारे राष्ट्र की सुरक्षा के बारे में सोचेगा, ठीक है। उसको ये पता होगा कि हम, हमको जो है किस तरह से राष्ट्र को सुरक्षित रखना है, किस तरह से अपने राष्ट्र का विकास करना है, ठीक है। अगर कोई एजुकेटेड पर्सन नहीं होगा, जिसने शिक्षा ग्रहण नहीं की होगी, उसको कैसे पता कि वो ये तो वो सोचेगा कि मेरे राष्ट्र का विकास होना चाहिए, लेकिन उस विकास को करने के लिए कौन-कौन से जो है हम लोगों को नीति अपनानी है, पॉलिसी बनानी है, हमारे को जो है किस तरह के नेता चाहिए, उन नेता में कौन से गुण चाहिए, ठीक है, और क्या हमारे को ऐसा कार्य करना चाहिए या काम करना चाहिए जिससे हमारे देश में जो है तरक्की हो। ये सारी बातें जो है एक एजुकेटेड पर्सन के माइंड में ही आती है, ठीक है। और एक एजुकेटेड पर्सन ही ये सोचेगा कि मुझे अपने देश के लिए, अपने राष्ट्र के लिए क्या कार्य करना है और क्या कार्य नहीं करना है, ठीक है। और एजुकेटेड पर्सन ही जो है राष्ट्रीय सुरक्षा की भावना का विकास कर सकता है। उसके बाद आता है समाज सुधार व समाज का विकास। वही है जैसे राष्ट्रीय सुरक्षा की भावना के लिए एक एजुकेटेड पर्सन की ज़रूरत होती है, वैसे ही समाज सुधार व समाज के विकास के लिए भी एक एजुकेटेड पर्सन की ज़रूरत होती है, क्योंकि एक एजुकेटेड पर्सन ही जो है राष्ट्र समाज सुधार के लिए जो है कुछ कार्य कर सकता है, कुछ काम कर सकता है, ठीक है। एक शिक-, जो है शिक्षा के कारण जो है सामाजिक चेतना का विकास होता है, ठीक है। और कि हम जो है एक एजुकेटेड पर्सन ही जो है ये सोच सकता है कि हमारे को अपने समाज में डेवलपमेंट के लिए या अपने समाज के डेवलपमेंट के लिए क्या करना है, कौन से कदम उठाने हैं, किस तरह से हमारे को अपने समाज को तरक्की करनी है, आगे ले जाना है, ये सारी बातें जो है एक एजुकेटेड पर्सन ही सोच सकता है और उसके माइंड में ये सारी बातें आती है। क्यों? तो ये था हमारा आज का टॉपिक।